Hi guys, welcome back. आपका अपने चैनल पे बहुत ही ज़्यादा स्वागत है गाइस। आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं iOS 18.1 के टॉप 4 न्यू फीचर्स के बारे में, जो कि आपको iPhone 13 पे ज़रूर पता होनी चाहिए। अगर आप सभी भी iPhone 13 यूज़ कर रहे हो और आपको अपडेट करना है iOS 18.1 के अपडेट पे, तो ये फीचर्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाले हैं। सो वीडियो को करते हैं स्टार्ट बिना किसी देरी के साथ। So first of all guys, इस अपडेट का साइज़ iPhone 13 पे 1.59 GB का है। सो, अभी तक अगर आपने अपडेट नहीं करा अपने इस डिवाइस को, सो आपको सबसे पहले अपनी आईफोन के स्टोरेज को ज़रूर एक बार चेकआउट कर लेना कि आपके पास डबल स्पेस होनी चाहिए जितना अपडेट का साइज़ है। तो एटलीस्ट आपके पास फाइव जी बी तक की फ्री स्पेस आपके iPhone 13 पे अवेलेबल होनी चाहिए। सो, सबसे पहला जो सबसे यूज़फुल फीचर है वो है कॉल रिकॉर्डिंग। सो iPhone 13 पे अब आपको कॉल रिकॉर्डिंग देखने को मिल जाती है। सो कॉल रिकॉर्डिंग को इनेबल करने के लिए आपको सेटिंग्स में जाना है, ऐप्स के सेक्शन पे टैप करो और यहाँ पर आपको अपने फ़ोन के एप्लीकेशन को सर्च करना है। सो ये है अपनी फ़ोन की एप्लीकेशन। सो यहाँ से आपको अपनी फ़ोन की एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है कुछ इस तरीके से। सो जैसे आप फ़ोन की एप्लीकेशन को ओपन करोगे, आपके सामने यहाँ पर कॉल रिकॉर्डिंग ऑप्शन शो हो जाएगा, आपको इसे ऑन कर देना है। सो जैसे आप कॉल रिकॉर्डिंग के इस फीचर को ऑन करते हो सेटिंग्स में से, अब आपको यहाँ पर किसी भी पर्सन को कॉल लगानी है। जो जैसे कि मैं यहाँ पर इस पर्सन को कॉल लगाऊंगा, तो जैसे मैंने इसको कॉल लगाया तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा ये ऑडियो का ऑप्शन जो कि कॉल रिकॉर्डिंग का है। सो दूसरे फ़ोन में मैं अपनी कॉल को पिक करूँगा और यहाँ पर आप देख सकते हो ये जो कॉल है आपको रिकॉर्डिंग का ऑप्शन शो कर रही है। सो यहाँ से आपको कॉल रिकॉर्डिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है आपके डिवाइस में से कुछ इस तरीके से। सो यहाँ पर आपको ये पॉपअप शो करेगा आपका device, take notes on this call. तो ये जो कॉल है अब आपकी रिकॉर्ड हो चुकी है आपकी नोट्स की एप्लीकेशन में, जिसको कि आप ओपन करके चेकआउट कर सकते हो। ये कॉल रिकॉर्डिंग का जो सेक्शन है अब आपको अलग से यहाँ पर देखने को मिलने वाला है आपकी नोट्स की सेक्शन पे। सो इस तरीके से आप iPhone 13 पे अब किसी भी इनकमिंग आउटगोइंग कॉल्स को रिकॉर्ड कर पाओगे अपनी iPhone 13 के ऊपर। सो सेकंड जो फीचर है वो है आपके कंट्रोल सेंटर में। सो गाइस, कंट्रोल सेंटर में अब आपको कनेक्टिविटी से रिलेटेड कंट्रोल्स को चेंज करा गया है। तो ये इंटरफेस आपको कुछ ऐसा देखने को मिल जाएगा, पुराने अपडेट में ऐसा नहीं था। उसके बाद इंडिविजुअल कंट्रोल्स आप ऐड कर सकते हो कनेक्टिविटी के। उनको ऐड करने के लिए आपको सिंपली ऐड कंट्रोल के ऊपर टैप करना है। तो ये सारे के सारे इंडिविजुअल कंट्रोल्स अब आपको देखने को मिल जाते हैं, जो कि आप ऐड करके यूज़ कर सकते हो डे टू डे रूटीन में। जैसे कि ये एयर ड्रॉप, एयर ड्रॉप पहले आपको यहाँ से ओपन करना पड़ता था, अब आप डायरेक्टली यहाँ से ही इसे लॉन्च कर सकते हो, एवरीवन के ऊपर सेट कर सकते हो सिंगल टैप के ऊपर। सो उसके बाद यहाँ से आप अपने कंट्रोल सेंटर को रीसेट भी कर सकते हो। रीसेट करने के लिए आपको ये रीसेट बटन दिया गया है, तो रीसेट के ऊपर टैप करो और डिफ़ॉल्ट जो कंट्रोल सेंटर होता है नए आईफोन में वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। सो इस तरीके से आप अपने कंट्रोल सेंटर को रीसेट भी कर सकते हो कुछ इस तरीके से iPhone 13 पे। उसके बाद नोटिफिकेशंस में अब आपको एक नया नोटिफिकेशन समराइज़ का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जो कि आपकी नोटिफिकेशंस के जो आइकॉन्स हैं उनके ऊपर ये नंबरिंग देख सकते हो, कितनी नोटिफिकेशंस किस एप्लीकेशन ने आपको प्रोवाइड करी है, वो सारी की सारी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन सेंटर में देखने को मिल जाती है। सो ये नोटिफिकेशन का नया स्टाइल आपको कैसा लगा मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। तो उसके बाद और कोई भी एआई से रिलेटेड फीचर iPhone 13 पे आपको एप्पल ने प्रोवाइड नहीं करा है, क्योंकि ये जो डिवाइस है एआई फीचर्स को सपोर्ट नहीं करता है। बाकी एआई फीचर्स की भी वीडियो लेकर आने वाले हैं जल्दी अपने चैनल पे। सो तब तक के लिए अपने चैनल को जो Subscribe कर लें। सो ये थे इसके टॉप 4 न्यू फीचर्स जो कि एप्पल आपको iPhone 13 के ऊपर प्रोवाइड कर रहा है iOS 18.1 के नए स्टेबल अपडेट में। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। सो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching, thank you so much.